नमस्कार, ओम शांति। My India Healthy India में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं। मित्रों, हम जब भी बात करते हैं किसी डॉक्टर से तो अपने हेल्थ के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। कोई भी मरीज़ किसी डॉक्टर के पास जाता है तो आज मेरी तबीयत ऐसी है, मुझे क्या खाना चाहिए, मुझे क्या नहीं खाना चाहिए, मुझे कौन सा योग करना चाहिए, कौन सा योगा करना चाहिए। आजकल योग और योगा में भी बहुत फ़र्क है। आप कहेंगे मैं योग भी बोल रही हूँ और योगा भी बोल रही हूँ, इसके बारे में बातें जो है हमारी बात में करेंगे। फिलहाल आज का जो हमारा टॉपिक है पीसीओएस, ये आप सभी जानते हैं, ये एक शॉर्टकट फुल फॉर्म है ना। आज हम बात करेंगे डॉक्टर सुमेधा जी से, जो पीसीओएस की डॉक्टर हैं। साथ ही साथ 2004 अक्टूबर में से इन्होंने अपनी इसकी डॉक्टरी उपाधि प्राप्त की हुई है। अभी भी कार्यरत हैं इस जन सेवा के कल्याण के लिए। और जहाँ तक मैंने इनको जाना है तो इन्होंने ये भी मुझे बताया है कि कोविड की महामारी में इन्होंने परिवार के साथ कोविड की जो आपने आप अभी भी महसूस की हुई थी, इसमें 500 से करीब या अधिक बोले मरीजों की मदद की है ऑनलाइन। अगर आप भी इनसे बात कर सकते हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ इस कार्यक्रम में। आज हमारा एक टॉपिक यही है पीसीओएस। ये एक बहुत बड़ी बीमारी है स्त्रियों के लिए, महिलाओं के लिए। आजकल की महिलाएं हर एक 18 से जितनी भी बड़ी एज आप गिनते ज-, करते जाएं, जब तक ये बीमारी हमारी ख़त्म नहीं होती, कोई लेडीज़ कहती है कि मुझे ये ऐसा है, ऐसा फील हो रहा है, और शर्मिंदगी की वजह से वो डॉक्टर के पास भी जाने में हिचकिचाती हैं। तो ये शर्मिंदगी हम अपनी ख़त्म करके डॉक्टर से आज सुमेधा जी से बात करेंगे। पहले तो उनका स्वागत करते हैं My India Healthy India में। सुमेधा जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
जी।
और अ, मैं अपने आप को सौभाग्यशाली समझती हूँ कि आज मुझे इस स्टेज पे मेरे बाबा लेके आए और खुशहाल ज़िंदगी जीने के लिए सबसे पहले अपनी सेहत का ही ध्यान रखना चाहिए। और आजकल की युवतियाँ जो भी यूथ है उसको जितना हम अपने कल्चर के साथ जुड़े रहे रखें और जितना उनकी हेल्थ के साथ, क्योंकि मन की शक्ति ही तन की शक्ति है।
बिल्कुल, जी जी जी। तो आपके बारे में मैंने जितना जाना है, मुझे लगता है कि कम है। मैं आपके बारे में और जानना चाहती हूँ। और ये जो जिस बीमारी के बारे में आज हमारी बातचीत होगी आपसे, पीसीओएस, ये एक शॉर्टकट फुल फॉर्म है। इसको हम हम जैसी महिलाएं या कुछ गांव की जो महिलाएं पूरी एक तरीके से कहने में शर्मिंदगी महसूस करती हैं किसी डॉक्टर के पास, डॉक्टर भी उनसे खुल के बात करना चाहता है लेकिन वो खुल के बात नहीं कर पाते।
जी जी बिल्कुल।
तो ये कैसी महामारी कहेंगे या एक बीमारी कहेंगे या एक स्त्रियों के बीच में ये एक किस तरह की?
ऐसा है कि अ, सबसे पहले हमें ये देखेंगे कि ये एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर की तरह ही बनने लग गया है। जैसे पहले लोगों को बीपी हो रहा है, शुगर हो रहा है, वो कहते हैं अब ये तो पार्ट ऑफ लाइफ है, एजिंग के साथ साथ ये आएगा।
जी। जी, जी।
अभी क्या हो रहा है विद टाइम कोविड के बाद कुछ हमारे अंदर की प्रतिक्रिया ऐसी हुई हैं कि अब जो रिएक्शनरी जो रिस्पॉन्स हमारी बॉडी दे रही है उसे कहते हैं हम ऑटो इम्यून डिसऑर्डर।
अच्छा।
तो इसके अंदर ही डायबिटीज़ आ रही है, इसके अंदर ही हमारी मेटाबॉलिक सिंड्रोम आ रहा है, ओबेसिटी भी इसी के कारण आ रही है। वही सेम चीज़ें खा रहे हैं, वही सेम चीज़ें कर रहे हैं, बट फिर भी अंदर बदलाव जो है शरीर में वो आ रहा है।
हम्म, लेकिन खासकर महिलाओं के अंदर ये चीज़ देखी जाए, जैसे आप ले लीजिए कि 18 से ऊपर और 50 से कम की जो महिलाएं हैं उनके अंदर ये ज़्यादा जो स्त्री रोग जो कहते हैं, बहुत ही कोई कहती है मुझे आता नहीं है या मुझे पीरियड्स नहीं आते हैं या मुझे ये प्रॉब्लम होती है या ऐसी, ये सब चीज़ों का लक्षण क्या है?
हम्म। जी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम ये एक अब कॉमन वे में ही अब कॉमन हो गया है बहुत ज़्यादा। हमारी लड़कियों में, यंग जनरेशन में, शादी के बाद हर स्टेज पे पीसीओएस दिखाई देने पड़ रहा है। एक्चुअली हम जब एंडोक्राइन हॉस्पिटल में पेशेंट्स को देखते हैं तो उसमें हमें हर स्टेज में जब आते हैं तो उनके हर एक के अलग-अलग टेस्ट, अलग-अलग ही उनके सिम्टम्स और अलग-अलग ही उनकी कॉजेज़ होते हैं। तो एक एक करके हम उसको देखेंगे और पहचानेंगे कि हम खुद ही घर बैठे ही अपने आप को ही डिटेक्ट कर सकते हैं, डायग्नोस कर सकते हैं कि हमारे अंदर जो लक्षण है वो क्या पीसीओएस के आ रहे हैं या कोई और बीमारी है।
जी, जी, जी। हम्म, लेकिन देखा जाए तो भारतवर्ष में नहीं बाहर में, लेकिन कितनी परसेंट महिलाएं ऐसी हैं जो अपनी ये बातें नहीं करती? क्योंकि गांव में आप जाएंगे तभी वो अपनी बातें करेंगी, वो आपसे खुलकर, क्योंकि आजकल देखा जाए टीवी में भी ये सब चीज़ों की ऐड आती है, लेकिन गांव तक वो ऐड नहीं पहुंचती।
हम्म। जी। नहीं कर। हम्म।
तो आप इसके लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं?
जी, महिलाओं को जैसे अगर माहवारी नहीं आ रही है, जैसे उन्हें फ़िक्र होता है वो किसको बात करें।
जी।
अक्सर देखा गया है कि उनकी सास या उनके आसपास की जो बड़ी औरतें हैं वो भी उसको पहचानती हैं। तो आजकल बहुत कॉमन है, इसलिए वो अब उनसे बात कर सकती हैं फैमिली मेंबर से, ताकि वो उसको जानें और उसके साथ-साथ उनको हॉस्पिटल लेके उनको एक बार पूरा इवैल्यूएशन करके पता लगा सकें। और ये बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है क्योंकि बेसिक चीज़ें होती हैं हार्मोन्स, और अभी उनके टेस्ट भी इतने कॉमन और इकोनॉमिकल हैं कि खर्चे की छोड़ के अगर वो सोचें कि सिर्फ पीरियड्स कम आने की वजह सिर्फ बच्चा, पहले औरतों में होता था कि अगर माहवारी नहीं आई या तो बच्चा है अंदर पेट में या फिर कोई और बड़ी बीमारी आ गई कैंसर जैसे, क्यों नहीं आ रही। बट अभी ऐसा नहीं है, अभी ये कॉमन है। हार्मोन्स का इम्बैलेंस इसे कॉमनेस्ट कॉज है, हार्मोन का इम्बैलेंस होना। जो मेल हार्मोन होते हैं और फीमेल हार्मोन्स होते हैं, दोनों एक फीमेल बॉडी में भी होते हैं।
अच्छा।
जी, और फीमेल हार्मोन्स की जो है वो लेवल कम होने से जो मेल हार्मोन है वो अपना एक्शन दिखाते हैं।
दिखाते हैं।
अब वो मेल हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन और फीमेल हार्मोन है ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, जो कि ओवरी से निकलते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो अब फीमेल हार्मोन्स जो है, हमें बेसिक जो है उनका पता करना चाहिए कि जो बेसिक स्ट्रक्चर है हमारा ओवरी, बच्चादानी के बाहर दो ओवरीज हैं, वो दो ओवरीज के साथ साथ अगर वहाँ से हम देखते हैं कि वो वहाँ से हार्मोन्स आते हैं, पूरी बॉडी में सर्कुलेट करते हैं।
जी जी।
और जब वो ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन होते हैं वो हमारी फीमेल बॉडी ऑर्गन्स को हेल्प करते हैं। हर लड़की में हर एक का व्यवहार है, एक फीमेल, पहले की औरतें क्या करती थी, घर के काम करती थी, थोड़ा सजना संवरना होता था या उनके अंदर एक खाना बनाने की इंस्टिंक्ट थी। ये सब एक्टिविटीज़ जो थी वो फीमेल हार्मोन्स को सप्रेस नहीं करते, ऑगमेंट करते थे, एक्टिव करते थे।
एक्टिव रख अच्छा अच्छा, एक्टिव करते थे।
तो ये एक्टिविटीज़ जैसे जैसे देखी गई है कि कम होती जा रही हैं, ज़्यादा लोग नौकरी और पढ़ाई की तरफ ध्यान देने लग गए हैं और बहुत चैलेंजेस फेस कर रही हैं आजकल की लड़कियां। बेशक उनको करना भी पड़ रहा है, उसमें कोई गलत नहीं है बात, मैं तो कहती हूँ और करें। और लीडर्स और प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर्स की औहदा जो है वो आजकल तो वो भी लड़कियां ही काफ़ी आगे हैं, बिल्कुल एट पार हैं विद मेल्स।
हम्म, बिल्कुल। जी जी।
तो पर इसके कारण जो हार्मोन इम्बैलेंस आ रहा है वो अब देखा गया कि सिर्फ एक्टिविटीज़ और इनको चेंज करने से भी नॉर्मल आ सकता है। उनकी सुबह की दिनचर्या भी ठीक हो जाए तो भी उनकी जो ये हार्मोन इम्बैलेंस है, पीसीओएस है, थायराइड का प्रॉब्लम है <clears throat> या फिर डायबिटीज़ है यंग जनरेशन में, वो आराम से इस चीज़ को टैकल कर सकते हैं।
लेकिन ये आपने बीच में एक बात इंक्लूड की कि हार्मोन्स इनबैलेंस हो जाते हैं, इसका कारण क्या है?
जी, जैसे मेल हार्मोन और फीमेल हार्मोन एक बॉडी में देखी गई है।
जी।
अभी क्या है चैलेंज, जैसे जैसे हमारे अंदर होता है कि हमें कुछ सिचुएशन फेस करना है। सपोज एक आप मान लो एक लेडी है, वो जॉब पे जा रही है, उसके वहाँ टीचिंग जॉब है, उसको टीच करना है, कम्पीट करना है, तो वहाँ के जो वातावरण है, जो सर्कमस्टांसेस हैं, उसमें टेस्टोस्टेरोन की ज़रूरत पड़ती है, एड्रेनलिन की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ कंपटीशन आ जाता है। तो क्या करते हैं वो एक्शन करते हैं अपने आप को सक्सेसफुल करने के लिए, अपने आप को एक लेवल तक लाने के लिए।
हम्म।
तो वो जो फीमेल हार्मोन्स वाला कंपोनेंट है वो सप्रेस होता जाता है, मेल हार्मोन जो टेस्टोस्टेरोन है बढ़ता जाता है। पीसीओएस और कुछ भी नहीं, नहीं है, it is just a simply high levels of testosterone in our body, जिसे बोलते हैं hyper androgenism.
हम्म। अच्छा।
Androgenism means male hormone.
ओके।
अभी हाई जब वो टेस्टोस्टेरोन बढ़ गया बॉडी में तो अब मेल हार्मोन के जैसे आ, मेल हार्मोन में जैसे आ, मेल बॉडी है तो उसमें तो उसका कार्य और अच्छा हो जाता है, तो इंसान में चमक आ जाती है और उसके स्ट्रक्चर बड़ा होने लग जाता है और कॉन्फिडेंस बढ़ता है।
जी। और अच्छा हो जाता है।
फीमेल्स में भी वो चीज़ें आने लग जाती हैं, धीरे धीरे उनका स्ट्रक्चर बढ़ता है, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, बट साथ के साथ उनके अंदर जो कभी कभी अनवांटेड फेशियल हेयर्स देखे गए हैं वो पीसीओएस में भी होते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
और एक्ने कई बार बहुत ज़्यादा फिंसियाँ, एक्ने, पिंपल्स जो हैं लेडीज़ में आती हैं और उसके साथ साथ वो कॉन्फिडेंट तो होती हैं बट उनके अंदर जो बाकी की प्रॉब्लम्स हैं फीमेल हार्मोन्स की कमी के कारण वो भी उनको परेशान करती है कहीं ना कहीं।
बढ़ जाते हैं। हुँ। जी, आप भी अ, बात को फिर से मैं अपनी तरफ वही पहले वाली बात पे लेके आती हूँ कि जो ये महामारी होती है, कहते हैं कंटिन्यू महीने टू महीने होना चाहिए, लेकिन किसी-किसी को नहीं होता है और किसी-किसी को कंटिन्यू होता है।
हम्म।
इसमें अंतर क्या है? क्या हमारी बॉडी खराब होने लगती है? क्या हमारा माइंड डिस्टर्ब होने लगता है? क्या हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होने लगता है? या महिलाएँ ले लीजिए शादी के बाद या शादी से पहले की जो गर्ल्स हैं, वो दोनों में क्या डिफरेंट हो जाएगा फिर?
हम्म।
मतलब ये एक महामारी ऐसी है जो अगर मैं अपनी ही बात करूँ या किसी और लेडीज़ की बात करती हूँ, तो ये उसमें हम कैसे परिवर्तन करके आएँ?
जी जी। जी बहन, ये आपकी बहुत ही अच्छी सुलझी सी एक प्रश्न है और ये हर एक जना फेस कर रहा है।
जी।
तो इसमें मेल हार्मोन जब घर में आते हैं, वही फीमेल आप वर्क प्लेस में अभी आपको दिखाई, वहाँ तो बहुत एक्टिव हैं और उन्होंने अच्छा चैलेंज फेस किया, अब वही घर आती है, वही युवती घर आकर जब उसका खाना बनाना है, खाना है और उसके बाद उसको रहना है, सहना है, अपना बिस्तर सेट करना है, बच्चों को अभी जो फीमेल्स हैं जो शादी के बाद बच्चे हैं जिनके, उन सबको संभालना है, तो कहीं ना कहीं वहाँ इरिटेशन शुरू हो जाती है, कहीं ना कहीं वहाँ उनको लगता है कि ये भी मेरे को ही संभालना है।
जी, जी।
फीमेल हार्मोन्स जो है वो कम होने के कारण वो जो केयर, वो जो एक केयर करना होता है ना, वो कम हो जाता है, कहीं ना कहीं उनके पीरियड्स कम होने लग जाते हैं। कई बार अनीमिया के कारण भी होता है, डॉक्टर्स हम लोग देखते हैं कहीं ना कहीं अनीमिया है, सबसे कॉमनेस्ट फॉर्म है।
ये अ, अनीमिया अ,
जी, अनीमिया इज़ नथिंग बट जब हमारे अंदर की खून की कमी होती है, हीमोग्लोबिन लेवल 10 से नीचे जाना शुरू हो जाता है।
अच्छा। अच्छा।
और कई बार थायराइड की प्रॉब्लम से भी ऐसा पीरियड्स कम होने लग जाते हैं। थायराइड जो टीसीएच हार्मोन है, जो हमारे मेन ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड है, उधर से ही सब कुछ हार्मोन सारे आते हैं, वो स्टिमुलेट करते हैं बाकी ऑर्गन्स में जाके बाकी हार्मोन्स को।
अच्छा।
तो अब ये है कि ये लेडी घर आई, उसने देखा कि मेरे को पीरियड्स नहीं आ रहे। जनरली कब आते हैं पीरियड्स? अट्ठाईस, ट्वेंटी एट डेज़ का नॉर्मल साइकिल होता है हर महीने, उनको रेगुलर साइकिल आते हैं और पाँच दिन के लिए आते हैं।
जी।
जब मेरे पास कोई पेशेंट आता है और वो कहती है कि मुझे फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि मेरे पीरियड मिस हो गए, इस महीने आए ही नहीं, या वो दो महीने बाद आती है मेरे पास या तीन महीने बाद आती है, तो हम उसको सबसे पहले सोचते हैं कि इसका हीमोग्लोबिन कम हुआ होगा। कई बार खाने पीने की कमी के कारण भी होता है, तो उनका हम सिंपल हीमोग्लोबिन और थायराइड टेस्ट करते हैं।
जी। अच्छा।
तो क्योंकि वो स्टेज लेवल वन है, अगर उसमें उनको थायराइड लेवल नहीं है, थायराइड ठीक है उनका और उनका हीमोग्लोबिन भी दस से ऊपर है, बारह है, तो फिर उनके बाद उनका हार्मोन्स की तरफ ध्यान जाता है कि कहीं ना कहीं हार्मोन्स जो हैं वो ठीक तरह नहीं आ रहे पीछे से, कहीं ना कहीं वो स्ट्रेस में है, कहीं ना कहीं लेडी के अंदर जो आ, कहते हैं चेंजेस आ रहे हैं लाइफस्टाइल में, उसके वो कोप अप नहीं कर पा रही और हार्मोन्स अंदर चेंज हुए हैं, जिसके बोलते हैं हम पीसीओएस एक सिंड्रोम है।
नहीं आ रहे हैं। जी।
कहीं कहीं ना कहीं वो एक्सरसाइज नहीं कर पा रही, कहीं ना कहीं उसका वेट गेन हो रहा है, तो वेट गेन भी आगे जो है कई और बीमारियों को जैसे इनवाइट करता है और उसमें सबसे पहले हार्मोन्स ही डिस्टर्ब होते हैं।
हम्म, जैसे आपने कहा कि अ, एक एज होती है, लेकिन कोई कहता है कि मुझे नहीं आ रहे हैं, इसके लिए टैबलेट का होना बहुत ज़रूरी है या जैसे रेगुलर हमें टैबलेट लेना चाहिए? क्योंकि कई कई बार ऐसा होता है लेडीज़ दिखाती हैं, उनको तीन महीने का कोर्स होता है, छः का भी होता है, एक साल का भी होता है, अलग अलग तरह के कुछ।
जी। जी। टैबलेट्स एक्चुअली हमें पहले बार जब कोई आता है तो हमें अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि हर हार्मोन जो हम बाहर से दे रहे हैं या कोई भी दवाई बाहर से दे रहे हैं वो तभी देते हैं जब हमें अंदर का पूरा इवैल्यूएशन कर रखते हैं। बॉडी के अंदर का अगर हार्मोन है, खाली उसको पहले हम तीन महीने बोलते हैं कि आप पेशेंट आया, उसने कहा कि मुझे नहीं आ रहा पीरियड्स, उसका हीमोग्लोबिन ठीक है, टीएसएच ठीक है, बट अब उसको क्या है, स्ट्रेस ज़्यादा है, तो हम उसको खाली दो महीने या तीन महीने बोलते हैं कि आप दो महीने घर जाओ, जो भी आपकी परेशानी है, सपोज अगर वो बीस में आती है, ओवरवेट है, उसका बीएमआई चेक करते हैं, हाइट और वेट के हिसाब से जो बीएमआई है वो 25 और 30 के बीच अगर है, 25 तक नॉर्मल है, 25 से 30 बीएमआई का मतलब है ओवरवेट, 30 और 35 के बीच अगर बीएमआई आ रहा है तो वो ओबीज में आते हैं।
अच्छा।
तो सबसे पहले अगर ऐसा कोई केस आता है तो उनको हम दो महीने घर भेज के पहले बोलते हैं कि आप अपना वेट वजन कम करिए, ज़्यादा सिटिंग है आपकी अगर तो आप वॉक करना शुरू करिए, जो भी आपके अंदर की जो स्ट्रेस है उसको कम कीजिए। तो दो तीन महीने हम लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के लिए बोलते हैं, फिर बुलाते हैं। अगर तब भी उनके पीरियड्स जो हैं वो कम हो रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, फिर हम उनके हार्मोन टेस्ट करके फिर उनको अगर उनमें टेस्टोस्टेरोन के लेवल बढ़े हुए हैं तो फिर उनको टैबलेट्स पे डालते हैं, जहाँ पे हम बाहर से ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का कॉम्बिनेशन या खाली ईस्ट्रोजन जिस स्टेज वाइज जो होएगा वो उनको जो भी सूट करता है वो तीन महीने का होता है वैसे जनरली, बट पहले उनको टेस्ट टेस्टिंग डोज देते हैं।
हम्म हम्म अच्छा। टेस्ट के बाद।
हाँ जी, और उसके बाद टेस्ट के बाद भी अगर वो उनको ट्रायल फेस होता है मेडिसिन का भी, पहले एक महीना चेक करके देखते हैं कि बॉडी रिस्पॉन्स कैसे कर रही है।
हुँ, क्योंकि अक्सर देखा जाता है अ, क्योंकि टैबलेट ले ले ज़रूर लेते हैं लेकिन वो शरीर में वो काम नहीं करती है। तो इसके लिए एलोपैथिक बेटर है या होम्योपैथिक?
एक्चुअली देखा गया है कि दोनों चीज़ें, हर एक बॉडी का अलग अलग सिस्टम है।
जी।
जो हमारे पास पहली बार आ रहे हैं, जिन्होंने अब तक होम्योपैथी की मेडिसिन ली है, उनके लिए कई बार एलोपैथिक रिएक्शन भी कर देती है।
जी। जी, वही मैं कहना चाह रही थी।
तो हाँ, और वो परिस्थिति के हिसाब से हमें चेंज करना पड़ता है। इवन हम भी देख लेते हैं कि ये होम्योपैथिक है, इसकी बॉडी सेंसिटिव है, तो हमारे उसकी लाइट डोज जो है हम मेडिसिन की उसको दे रहे हैं, ना कि, कि बड़ी डोज, ज़्यादा हैवी डोज।
हुँ।
तो एलोपैथी में भी हैवी डोज होता है, लाइट डोज होता है, तो उसके अकॉर्डिंगली पेशेंट का जो भी अगर अगर उसने एलोपैथिक पहले से ली हुई है, बहुत सारी ट्रीटमेंट करवाई हुई है, तो वो बॉडी जल्दी अच्छा रिस्पॉन्स भी देती है।
अच्छा। तो ये महामारी का और हार्मोन्स का आपस में अ, एक क्वेश्चन ये पूछना चाह रही हूँ कि दोनों का कनेक्शन क्या है? क्योंकि आपने कहा कि बैलेंस होना चाहिए तब जाके ये हमारे शरीर से महामारी थोड़ा दूर होती है।
जी।
तो दोनों के बीच में ऐसी क्या चीज़ अ
जी, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर उनका महीना पूरा टाइम पे नहीं आ रहा, तो एकदम से स्ट्रेस में नहीं आना चाहिए उनको।
अच्छा।
हर लेडी को, जैसे अगर शादी से पहले वाली लेडी को उसके अपने स्ट्रेस है, उसके अगर महीना का रेगुलर करने में उसको टाइम है, मतलब उसको कोई इमरजेंसी नहीं है कि अभी मुझे बच्चा, शादी के बाद तो होता है कि बच्चा करना है, मुझे रेगुलर पीरियड्स नहीं होंगे तो बच्चा की प्रॉब्लम आएगी, उनको फैमिली प्रेशर भी आएगा। तो जो यंग लड़कियां हैं उनको हम कहेंगे कि अपना न्यूट्रिशन ठीक करने से ही, अपना मन की परिस्थिति अच्छी होने से, जैसे हम लोग अपने मेडिटेशन सबसे अच्छा लाइफस्टाइल है, सुबह लेट नहीं उठना, सुबह जल्दी उठना, ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारे हार्मोन्स को कंट्रोल करती हैं।
हुँ।
जो देखते हैं हमारे वातावरण में इतना एक्सपोजर है बाहर का, वेस्टर्न का, तो वो सब चीज़ें खाने पीने का, तो अगर उसमें वो कंट्रोल करें अपने पुराने बेसिक जो हमारे इंडियन ट्रेडिशनल वे से हम अपना उठना बैठना करते हैं, वो वापस मैं तो कहती हूँ वैसा ही अगर उनका बन जाए, पूरा बाहर की चीज़ों से प्रभावित ना होकर अपने ही अस्तित्व में टिके रहें, तो वो बेस्ट है।
अच्छा। जैसे आपने अभी खान-पान की बात की तो इससे मुझे एक भी बात ये ध्यान आती है कि आप brahmakumaris में भी आप चलते हैं।
जी।
तो आप एक ये थोड़ा योग के माध्यम से भी कुछ हमारे शरीर में कुछ इसकी अ, वाइब्रेशन जाते हैं क्या महिलाओं के लिए?
जी, बिल्कुल जाती हैं, मन से ही सब कुछ है। जैसे पीसीओएस है, अब आपको कितना कुछ अब पीसीओएस के बारे पता चल गया, हम अगली बार फिर इसके बारे डिस्कस करेंगे डिटेल में।
जी, जी।
और इस बार हमें ये पहले तो हमारा मकसद होना चाहिए कि हमारा मन शांत होए, अगर हमारा मन शांत है, उसके साथ साथ अगर हमारे अंदर के शरीर में परिवर्तन जो है वो हम अपने आप कंट्रोल कर लें बाहर की मेडिसिन से पहले ही, तो उसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारा मन स्ट्रांग रहे, हमारा मन में प्यार रहे, हमारे मन में किसी के लिए कुछ उपकार परोपकार करने की भावना रहे और हमारे अंदर एक नियम बना रहे, दिनचर्या जिसे हम कहते हैं। हमारे डॉक्टर्स में भी हम जब पीसीओएस का या कोई एंडोक्राइन का कोई हार्मोन का आता है पेशेंट, जिसको हम कहते हैं ये मेडिसिन तुमको सुबह छः बजे उठ के खानी है, उसका मेन कारण यही है कि जो लेट उठते हैं दस बजे या ग्यारह बजे, जिनका ऑफिस लेट है सपोज, है ना, वो कहते हैं कि हमारा तो नाइट ड्यूटीज़ होती हैं, हमें ग्यारह बजे उठना पड़ता है, सुबह रात को लेट सोना पड़ता है, तो फिर भी डॉक्टर्स कहते हैं कि वो दिनचर्या से ही उनके हार्मोन्स डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो सुबह उठो।
जी। जी, उठना।
हमारे मेडिटेशन में भी हम यही कहते हैं कि सुबह एक बार उठो छः बजे पाँच बजे और उठ के अपना दिनचर्या स्टार्ट करो, क्योंकि जैसे जैसे सूरज चढ़ता है और जैसे ढलता है हमारा शरीर भी वैसे उठता है, उस टाइम प्राइम एज हो, टाइम होता है, एक्टिव होता है, और शाम को नीचे नीचे करते करते कम होता है।
जी, बहुत अच्छा आपने हमें बताया कि एक योग के माध्यम से भी और एक योगा के माध्यम से भी हम अपनी खासकर कि महिलाएँ अपने शरीर को ठीक कर सकती हैं, जो उनको ये महामारी है। अ, आपने अभी हमने आपसे कुछ ही प्रश्न अ, पूछे हैं इस बीमारी के कारण।
<laughs>
अगली कड़ी में पूरी कोशिश करेंगे कि आपसे कुछ और जानकारी प्राप्त करें, क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है, अ, कहा जाता है कि अगर इसको ठीक ना करें तो एक बड़ी बीमारी भी बन सकती है और अगर जल्दी से जल्दी ठीक कर लें तो ये ठीक भी हो जाती है। अगली कड़ी में हम फिर से आपसे इसी बातचीत पे फिर से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मित्रों, आज हमने जाना कि कैसे एक स्त्री अपने आप को स्ट्रेस से, अपने दूसरे काम से अपने आप को ठीक कर सकती है, अपने घर परिवार को चला सकती है। यानी कि सबसे बड़ी बात है कि मुझे अपने शरीर को कैसे रखना है, क्योंकि स्त्री को कोई और रोग हो या ना हो, लेकिन ये एक महामारी है तो अपने शरीर को वो स्वास्थ्य नहीं रख सकती। अगली कड़ी में फिर से इसी टॉपिक पे, इसी चीज़ पे बातचीत करेंगे। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।